हुआ हालो गैस मेरे नाम वीपेन है और मैं स्वागत करता हूं आपका अपनी चैनल टेपनो वीपेन में आज मैं बॉक्सिंग करना चाहरा हूं पोको एकस्ट्री प्रो की चीहां यह पोको एकस्ट्री प्रो मैंने फिलिपकार से फर्चेस किया था इसमें कोच किस टैप से बॉक्स आता है वह मैं फ़िटाफट आपको दिखा दूता हूं तो यह फैनली यह फिलिपकार का जो बॉक्स से यह ओपन हो चुका है एंड गाइज इसमें कुछ फॉन का बॉक्स है वह उसके नजर मार लेते हैं तो यह कुछ इस टैप से आता है आंड फोन पर फोकस कर लेते हैं तो फोन का बोक्स यसाइब से आता है ब्ले ही ऐसे आगई पीचह कुछ इसमें फीच्रेस बगरा दिए हैं कि कि स्टाइब का फोन है और त्म एरेंट और इसमें प्राइज है तो पीच्चे आप इस तरीके से डिये सकते हैं साइड में आपको Poco X3 Pro की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी एंद पीछे कुछ स्पेसिफिकेशन से हैं जैसे की इसके दो केमरा है वो 48 पिक्सल है 120 हर्स का रिफ्रेट से रट्स है एंद 860 इसने ट्रेगन मिलता है आपको एंद बड़ी डिस्पले मिल जाती है तो यह कुछ से आता है और फॉन को फटा फर भार निकाल लेते हैं कि किस आप का फॉन देखने को मिलता है तो यह कुछ से हैं यह काफी मुझे अच्छा लगा है आप पर्चेस करना चाहते हैं, तो मैं आपको डिस्क्रिप्सिन में लिंक दे दूंगा, आप आप वहां से जाएगे पर्चेस कर पाएंगे। यह गाइच कुछ इस टाइब से बोक्स आता है यह चोटा सा बोक्स है आइए इस बोक्स को ओपन कर लेते हैं और अंदर देख लेते हैं क्या कैसे सरी देखने को मिलती है तो यह SIM ejected tool है, इसमें आप SIM tray निकाल सकते हैं इसके साइता से, इसमें एक documentation card है, और साथ में यह case cover है, case cover की quality चे कर लेते हैं, जी हाँ case cover काफी अच्छा है, transparent case cover है, ऐसा बोलूंगा में, और यह मुझे काफी अच्छा लगा है, premium quality का है, तो यह काफी अच्छी बात है, और सा accessories पर नजर मार लेते हैं, कि accessories किस type की देखने को मिलती है, तो यह guys accessories में यह आती है, कि इसमें एक data cable आती है, data cable की जो बात करूँ में, यह type A to type C data cable है, and इसमें जो आप देख रहे होंगे, कुछ इस type से, इसकी जो length है, वो one meter है, और इसमें जो orange color का जो safe है, यह मुझे काफी unique बना देता है, यह मुझे काफी अच्छा लगा है, and charger काफी अच्छा है, 33W का FAST charger है, जो आपका phone 1 गहांटे में fully charge कर देगा, तो यह मुझे काफी अच्छा लगा है, वो charger की बात करें, तो charger भी काफी अच्छा है, काफी fast charger है, यह नो ने provide किया हुआ है, तो यह मुझे का कपी अच्छा लगा और इसमें जो केमरा का कटाउट है वह मुझे कटाउट काफी अच्छा लगा गॉयल से लिग अच्छी बात है बड़ी डिस्पल होने की वज़े से वह जबरदस्त होने वाली है पोट्स अन्ट बात कर लेता हूं तो इसमें राइट सैड आपको साई माइक देखने को मिलेगा एंड लेफ्ट साइड की बात करूं तो सिम एजेक्टिव ट्रेज देखने को मिल जाएगी एंड बॉटम की साइड बात करों तो आपको इस्पीकर गिरिल एंड टैपकी सोगे एर 3.5 mm जेक देखने को मिल जाएगा तो यह गाइज कुछ इस टैप से है केमरे का बंप जो है काफी निकला हुआ है और गोल सेट में यह केमरा जो है काफी अच्छा लुक दे रहा है से अग्याज में फटा-फटे से बूट कर लेता हूं तो जट तक मैं बूट कर रहा हूं आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेयर करें और कमेंट में भी बताइए कि आपको यह अन्बॉक्सिंग देखकर कैसा लगा और यह फोन आपको किस टैप का लगा आपको पर्चस करना चाहिए या नहीं तो काईज यह बूट हो चुका है आई 6.67 एंज की बड़ी डिस्प्ले एंड साथ में IPS LCD रिफ्रेट हर्ट के साथ तो यह मझे काफी अच्छा लगा है एंड डिस्प्ले काफी बड़ी है तो बड़ी होने की वज़े से आपका जो गेमिंग एक्स्पिरियंस से वह काफी अच्छा आपको एक्स्पिरियंस देगा एंड काफी अच्छा लगेगा आपको तो डिस्प्ले काफी बड़ी है आए इसकी OS की बात करें तो इसमें Android 11 आता है out of the box एंड यह Android 11 पर रन करता है तो यह काफी अच्छी बात है फ्यूचर में आपको अगर Android 12 मिलता है तो इसमें साथ में अपडेट्स ऐसी आती रहेंग तो डिस्प्ले 120 हर्स की बजबे से डिसप्ले काफी फास्ट हो जाती है इंड कुछ सेब्स की डिस्प्ले जो है वो देखने मिलती है siècle बात करूं डिस्प्ले के ऊपर तो डिस्प्ले जो है वो दो मौड़ में आती एर रियक मोर्ण डार्क मोर्ड जब करते हैं तो कुछ इस टाइब से आता है यह कुछ डार्क मोर का है तो यह काफी अच्छी बात है आई यह केमेरे की बात करूं तो फटा-फट देख लेते हैं केमेरा कितने का है 48 MP का main camera देखने को मिलता है, 2 MP का आपको depth camera देखने को मिलता है, 8 MP ultrawide and 2 MP micro sensor देखने को मिल जाता है And friend की बात करूँ तो friend आपको 20 MP aperture 2.2 के साथ देखने को मिलता है तो guys कुछ step से है, इसमें video recording कर पाएंगे, video recording जो होती है वो 720 से लेके 4K तक आप कर पाएंगे और साथ में अगर आप जब video recording करेंगे तो आप 1080 में 60 fps कर पाएंगे and ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप इसमें 4K से 30 fps ही सूट कर पाएंगे, not 60 fps, okay तो यह कुछ step से है, इसमें Qualcomm Snapdragon 860 processor आता है and for LPDDR4X RAM आती है, साथ में UFS 3.1 का RAW मिल जाता है यह काफी अच्छी बात है and इसकी जो storage है वो flexible level की है, इस यह coming soon है, अभी भी 18996GB variant का है तो यह जब भी आता है तो आप purchase कर पाएंगे, अगे मैं फटा फटा आपको दिखा देता हूं कि fingerprint कितना fast work करता है और यह कितना instantly phone को unlock कर देगा तो यह coach guys इस टाइप से है, जिस लागी कि आप देख रहे होंगे fingerprint काफी अच्छा है और यह instantly phone को unlock कर दे रहा है तो यह मुझे काफी अच्छा लगा है and इसकी wide 11 support आता है इसमें OSR value within limit है connectivity बात करों तो इसमें dual quality 4G आता है Wi-Fi callings का support मिलता है build 5.0 मिलती है इन साथ में dual wind Wi-Fi का भी इसमें support मिल जाता है तो यह मुझे काफी अच्छा लगा है and इसकी अगर मैं बात करूँ boost की तो इसमें gaming का अलग से एक option मिलता है आपको इसमें आप देख सकते हैं boost gaming boost तो आप जब gaming आप जब करेंगे इस phone के ऊपर तो gaming आपको काफी अच्छी होने वाली है और काफी अच्छा experience आपको देगा तो यह कुछ step से इस phone में option आपको मिल जाता है तो यह phone step से था और बताए आपको यह phone कैसा लगा अगर यह अच्छा लगा तो प्लेज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बिलताव नेक्स्ट वीडियो में